जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आप वीडियो में देख सकते हैं ये पौधा जो दिखने में बहुत ही साधारण है, परंतु यदि इसके गुणों के बारे में, इसके फायदों के बारे में आप जानेंगे तो आप बिल्कुल चौंक जाएंगे, क्योंकि इसके गुण असाधारण है। दोस्तों, यदि ये पौधा आपके घर के आसपास कहीं भी आपको दिखाई दे तो इसे साधारण पौधा समझकर फेंकने की भूल कभी मत करना, क्योंकि इसके बारे में जो आज मैं आपको चमत्कारिक गुण एवं आयुर्वेदिक फायदे, साथ ही आपके जीवन की हर परेशानियों को ख़त्म करने यानी आपकी सोई किस्मत को ये पौधा जगाने का काम करेगा। इस वीडियो में इन सब के बारे में बताऊंगा और इसके साथ ही इस पौधे के कौन से हिस्से का क्या प्रयोग होता है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। और आपको गर्व होगा कि जिस भारत की पवित्र भूमि पर हम रहते हैं उस धरती माँ ने हमें क्या-क्या उपहार स्वरूप दिया है जो हमारे जीवन को बदलकर एक अच्छा जीवन दे सकते हैं। दोस्तों, इस पौधे को अपामार्ग कहा जाता है। कई जगहों पर इसे लटजीरा के नाम से भी जाना जाता है, कहीं पर इसे चिड़चिड़ा के नाम से जाना जाता है, तो कहीं पर चिरचिटा आदि के नामों से जाना जाता है। दोस्तों, आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हो और आपके यहाँ इसको किस नाम से जाना जाता है, कमेंट में ज़रूर बताना। हो सकता है आपके इलाके में इसे कोई और नाम से जाना जाता हो। और हाँ, इसे अपामार्ग क्यों बोला जाता है, वो इसलिए कि इसके बीज जो होते हैं वो उल्टे चलते हैं। आप किसी भी पौधे के फूल फल को देखेंगे तो हमेशा ऊपर की ओर होते हैं, परंतु इसके जो बीज होते हैं वो नीचे की तरफ आते हुए होते हैं, इसलिए इसे अपामार्ग कहा जाता है। तो दोस्तों, क्यों ये हमारे लिए कीमती है, क्यों असाधारण है, आइए जानते हैं। उससे पहले दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। तो दोस्तों, इस पौधे के आयुर्वेदिक प्रयोग के साथ मैं आपको इसके कुछ तांत्रिक प्रयोग भी बताऊंगा। तांत्रिक उपाय अथवा प्रयोग मतलब आप इस पौधे के उपयोग से अपने जीवन की बहुत सारी समस्याओं को ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा या सुना होगा कि हमारे धार्मिक गुरुजन या जो जंगल में सन्यासी बाबा रहते हैं, वो काफ़ी लंबे समय तक बिना खाए बिना कुछ पिए कैसे भूखे प्यासे साधना करते हैं। आखिर क्या कारण है जिसकी वजह से उनको भूख और प्यास नहीं लगती? तो दोस्तों, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि अपामार्ग यानी चिरचिटा या जिस भी नाम से आप इस पौधे को जानते हैं, ये सारा खेल सारा चमत्कार इसी का है। अक्सर साधु महात्मा क्या कहते हैं, इस अपामार्ग पौधे के जो बीज होते हैं इनका कुछ प्रयोग करते हैं। एक बार हमने किसी महात्मा से पूछा कि हे बाबा, आप लंबे समय तक भूखे प्यासे रहकर साधना किस प्रकार करते हैं? तो उन्होंने बताया कि बेटा, आप भी रह सकते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। मैं हैरान रह गया। तो बाबा ने बताया इसका हल आपके आसपास ही है। तो उन्होंने अपामार्ग पौधे के बारे में बताया कि इस पौधे के बीज निकालकर हम इसके बीजों की खीर बनाकर खाते हैं। सिर्फ दो चम्मच खीर यदि एक बार खा ले तो एक दो महीने भोजन करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। दोस्तों सोचो इसमें कितनी ऊर्जा होगी। अरे यार, हम जब सुबह खाना खाते हैं तो दोपहर को ही भूख लग जाती है। जरा सोचो कितना चमत्कारिक पौधा है ये। दोस्तों, हमारे धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि जो ये अपामार्ग का पौधा होता है, इसकी जड़ों में माता गंगा का निवास होता है, माता गंगा का वास होता है। और इतना भी नहीं, जब देवता और दानवों द्वारा समुद्र मंथन में जब अमृत निकला और दानवों एवं देवताओं की आपस में छीना झपटी के कारण अमृत की कुछ बूंदें इस अपामार्ग पौधे पर भी गिरी थी। इसलिए आपने देखा होगा कि बहुत से पुराने हमारे बुजुर्ग जो है इस पौधे की जड़ से दातुन करते हैं, क्योंकि इसकी जड़ में माता गंगा का वास होता है। दोस्तों, आइए सबसे पहले जानते हैं इसके आयुर्वेदिक प्रयोग एवं उपाय के बारे में, उसके बाद जानेंगे इसके चमत्कारिक उपायों के बारे में। दोस्तों, इंसान की दांतों में अगर दर्द होना शुरू हो जाए तो जीना मुश्किल हो जाता है।
इसलिए सबसे पहले इस पौधे का दांतों के बारे में उपयोग बताऊंगा। दोस्तों, यदि दांतों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या पायरिया नामक बीमारी हो गई है जिसकी वजह से खाना पीना मुश्किल हो गया है, तो डॉक्टर की दवा काम नहीं करती, तो आप केवल अपामार्ग पौधे की जड़ों से दातुन करना शुरू कर दे। यदि आप इसकी जड़ से दातुन करेंगे तो आपके दांतों में जितने भी कीड़े हैं, जितने भी बैक्टीरिया है, सब मात्र पंद्रह दिन तक प्रतिदिन दातुन करने से समाप्त हो जाएगा। सारा झमेला ही खत्म हो जाएगा और आप आराम से खाना पीना कर सकते हैं। दूसरी बात, ये दांतों के पीलापन को जड़ से समाप्त कर देता है। जिनके दांत पीले हैं, खराब दिखते हैं, मुस्कुराने का मन तो करता है, हंसने का बहुत मन करता है, पर दांतों की वजह से हंस भी नहीं पाते। लोग क्या कहेंगे, लोग मजाक उड़ाते हैं। ऐसे व्यक्ति को इस पौधे की जड़ से रोज दांतुन अवश्य करना चाहिए। इसके दांतुन करने के बाद हमारे दांत सफ़ेद हो जाते हैं, एक चमक आ जाती है। दोस्तों, अब जानते हैं इसका ज़बरदस्त महाचमत्कारिक प्रयोग यानी उपाय। तो दोस्तों, हमारे ग्रामीण इलाकों में, गांवों में हमारी बहुत सारी माताएं एवं बहनें हैं जिनके प्रसव के समय काफ़ी परेशानी होती है और जो माताएं एवं बहनें चाहती है कि कोई किसी प्रकार का ऑपरेशन या चीर फाड़ ना हो और आपकी डिलीवरी सरलतापूर्वक हो जाए, आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो, तो आपको क्या करना है, आपको थोड़े से दो चार चावल के दाने लेने हैं, दो चार, और इस पौधे के पास जाकर इस पौधे की जड़ में चावल के दाने विसर्जित करना है और प्रार्थना करनी है, जिस भी माता या बहन को प्रसव पीड़ा है उसका नाम लेकर कि फला फला स्त्री है, माता है, बहन है, उसकी प्रसव पीड़ा के लिए हम आपको लेने आए हैं और आपको इस पौधे की जड़ को लेकर एक लाल कपड़े में लपेटकर जिनको भी प्रसव पीड़ा है उनकी कमर पर बांध देना। लाल कपड़े में जड़ को लपेटकर, और जैसे ही प्रसव हो जाए तुरंत इस जड़ को कमर से हटा देना, बस, क्योंकि प्रसव पीड़ा को दूर कर ये शिशु को तुरंत बाहर निकालने का कार्य करती है और शिशु बाहर आते ही तुरंत इस जड़ को कमर से खोल देना है, नहीं तो ये नाल को भी बाहर निकाल सकता है। ये एक रामबाण की तरह कार्य करता है। दोस्तों, इस बात को मजाक में मत लेना, ये दैविक औषधि है और देवी देवताओं की तरह भी ये काम करती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कुछ खास चमत्कारिक उपाय के बारे में।
अब मान लीजिए आपके दांतों में दर्द हो रहा है, पहले हमने बात की इस पौधे की जड़ से दातुन करने की, अब आपको इसका दूसरा एक और उपाय बता देते हैं। आपको क्या करना है, इस पौधे की कुछ पत्तियां ले लेना है, उनको सुखाकर फिर जला लेना है और जो भस्म होती है वो अपने दांतों में दबा लेनी है जहां दर्द होता है। अब मान लीजिए आपके सिर में, आपके माथे में दर्द हो रहा है, तो आपको क्या करना है, इसके बीजों को पीसकर पाउडर बना लेना है और मात्र एक चुटकी पाउडर अपनी हथेली में लेकर सूंघना है, मात्र सूंघना है। बस मात्र सूंघने से ही आपके सिर का सारा दर्द चुटकियों में गायब हो जाएगा। दोस्तों, कारण चाहे कुछ भी हो, किसी भी कारण से आपका सिर दर्द हो रहा हो, तुरंत खत्म हो जाएगा। अब दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट बात जो सभी को चाहिए वो है पैसा, क्योंकि आज के दौर में पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं, सारा खेल पैसे का है। अब किसी का व्यवसाय, किसी का व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, जो भी कार्य करते हैं उनमें रुकावटें आती है, अड़चने आती है, पैसे की तंगी रहती है, बगैर फालतू का खर्चा होता है, पैसा टिकता नहीं है, कारोबार में वृद्धि नहीं हो पा रही है। तो ऐसी परिस्थिति में आपको क्या करना है, अपामार्ग के पौधे की जड़ को रवि पुष्प नक्षत्र में लाना है या गुरु पुष्य नक्षत्र में लाना होगा, या फिर कोई बड़ा शुभ दिन जैसे दीपावली, होली, यानी बेस्ट शुभ मुहूर्त पर आपको इसकी जड़ को लेकर आना है और लाल कपड़े में बांधकर आप अपनी तिजोरी की जगह पर बांध दीजिए, या जहां आपकी दुकान में गल्ला है, कहने का मतलब आप जहां अपना धन रखते हैं वहां आपको इसे रख देना है या बांध देना है। यदि आप ऐसा करोगे तो आपके व्यापार में, आपके धंधे व्यवसाय कारोबार में वृद्धि होगी, आपकी आमदनी दिन दुगुनी रात चौगुनी बढ़ जाएगी। प्रिय मित्रों, इसके अलावा आप हमेशा देखते होंगे कि जादू टोना, नज़र दोष, भूत प्रेत बाधा आदि बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, बहुत सारी समस्या होती है। शत्रु भी बहुत होते हैं जो आपके किसी कार्य को लेकर चिढ़ते हैं और आपके ऊपर अलग-अलग उपाय करते रहते हैं आपको नीचा दिखाने के लिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, रवि पुष्प नक्षत्र के दिन आपको ये उपाय करना है। तो सबसे पहले आपको शनिवार के दिन इस पौधे के पास जाना है। तो दोस्तों, चावल के कुछ दाने लेकर जाने और इस पौधे की जड़ में समर्पित करने और इस पौधे से प्रार्थना करनी है कि हे वनस्पति, मैं आपको कल लेने आऊँगा और आप मेरे जीवन को संवारिए। इस तरह प्रार्थना करने के बाद आप रविवार को जाएंगे सुबह अच्छे मुहूर्त पर और जाने के बाद इस पौधे को जड़ से निकाल कर ले आना है। और लाने के बाद आपको क्या करना है, इस पौधे की जड़ को किसी लकड़ी से काटना है। ऐसा नहीं कि कोई चाकू या फिर किसी कुल्हाड़ी से नहीं काटना है, किसी शुद्ध लकड़ी को धोकर इस जड़ को भी धो लेना है और काटना है। काट कर एक छोटा सा टुकड़ा लेकर आपको क्या करना है, एक लाल कपड़े में बांध लेना है और आपका जो घर का मेन गेट है यानी प्रवेश द्वार है, आप उसके ऊपर लेफ्ट या राइट यानी दाएं या बाएं आप बांध सकते हैं। और इस तरह से बांधिए कि किसी को नज़र ना आए, क्योंकि आजकल लोग तो लोगों के पास बहुत जाते हैं, घूमते हैं, एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, पंडित के पास जाते हैं और भी वगैरह वगैरह तांत्रिकों के पास घूमते हैं, लेकिन दूसरों को देखकर ईर्ष्या करते हैं, उनका मजाक बनाते हैं। तो इसके लिए आपको इस तरह से बांधना है कि किसी को दिखाई न दे। तो जब ये अपने मुख्य द्वार पर बांधेंगे तो आपका नज़र दोष, शत्रु विनाश होगा और आपके घर में कोई भी दूसरी प्रकार की नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश नहीं करेगी और आपके घर में चारों तरफ एक रक्षा कवच की तरह ये काम करेगा। अब बात करते हैं इसके दूसरे उपाय यानी प्रयोग के बारे में। जो लोग बेरोजगार है, जिनके पास कोई नौकरी नहीं है, काम धंधा नहीं है, तो ऐसे व्यक्ति को इस पौधे के पास एक दिन पहले जाना है और निमंत्रण देकर आ जाना है। शनिवार के दिन प्रार्थना करनी है, रविवार को इसकी जड़ को खोद कर लाना है और सोमवार को इसकी पूजा करना है, मंगलवार को भी इसकी पूजा करना है और बुधवार के दिन इसकी जड़ को धारण करना है। आपको अपने अनुसार आपकी काबिलियत के मुताबिक अच्छी नौकरी अवश्य मिलेगी। इसका उपाय अचूक है जो कभी विफल नहीं होता। अब इसका तीसरा उपाय सुनिएगा। तीसरा उपाय, तीसरा प्रयोग क्या है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे मान लो किसी बच्चे को या किसी को भी नज़र दोष हो जाता है, यानी नज़र लग जाती है या फिर भूत प्रेत बाधा से ग्रसित रहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति क्या करें, ध्यान से सुनना। इस पौधे की जड़ को चांदी के ताबीज में डाल करके शनिवार के दिन धारण करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको कभी भी नज़र दोष नहीं लगेगा, ना ही कोई किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्तियां आपको नुकसान पहुंचा पाएगी और आप हमेशा सुरक्षित रहेंगे। अब दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं चमत्कारिक उपाय आपको बताने वाले हैं। यदि किसी भी पति पत्नी के रिश्ते में दरार पड़ गई हो, रिश्ता टूटने की कगार पर खड़ा है, पत्नी पति की बात नहीं मानती या पति पत्नी की बात नहीं मानता, तो अपने प्रेम को एवं अपने रिश्ते को फिर से दृढ़ बनाने के लिए ये उपाय आप कर सकते हैं, जिससे आपका परिवार उजड़ने से बच जाएगा और आप शांतिपूर्ण जीवन फिर से जीने लगेंगे। तो आप महिला हो या पुरुष, जो भी हो, कोई भी इस उपाय को कर सकते हैं। तो आपको इस पौधे की यानी चिरचिटा या अपामार्ग, जो भी जिस नाम से भी आप जानते हैं, इसकी जड़ आपको लेनी है और सफ़ेद दुर्वा घास यानी दूब घास, ध्यान से सुनना, अपामार्ग की जड़ और सफ़ेद दुर्वा घास, ये दोनों को पीस कर आपको एक प्रकार का गाढ़ा लेप तैयार करना है। इसके बाद आपको इसका तिलक लगाना है। इसका तिलक लगाकर आप अपनी पत्नी या पति के सामने जाएंगे तो वो आप पर लट्टू हो जाएगी या लट्टू हो जाएगा। इसके अलावा मान लीजिए आप कहीं पार्टी, मीटिंग या इंटरव्यू पर जा रहे हैं तो वहाँ पर भी तिलक लगा कर जाए तो पूरी सभा आपको देखकर आकर्षित हो जाएगी। परंतु एक बात का ध्यान अवश्य रखें, इसका गलत उपयोग किया तो उसी दिन से आपके जीवन की उलटी गिनती शुरू हो जाएगी और फिर आपका क्या होगा, ऊपर वाले की मर्जी। यानी इस उपाय से आप किसी को भी वश में कर सकते हैं, लेकिन आपको ये तभी आजमाना है कि आपके रिश्तों में खटास, दरार या फिर टूटने की कगार हो, तभी प्रार्थना करके ये उपाय करें। परंतु आपको इसका सिद्ध उपाय नहीं बताएंगे, क्योंकि आप इसका गलत उपयोग कर सकते हैं और बिना सिद्धि के आप किसी को वशीभूत वश में नहीं कर पाएंगे। परंतु आप चाहे तो आप इसकी जड़ को लाल कपड़े में बांधकर घर में स्थापित कर सकते हैं और नित्य धूप आदि दिखाना होगा। आपके सारे शत्रु आपके सामने सिर झुकाएंगे। आपके घर में धन की वृद्धि होगी, सुख समृद्धि एवं शांति की प्राप्ति होगी और किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। दोस्तों, इस वीडियो की जानकारी आपको कैसे लगी? अगर अच्छी लगे तो सभी दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर अवश्य करना, ताकि आपकी मेहरबानी की वजह से उनको भी फ़ायदा हो सके। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।